Hello friends, Kha Pee Lo kitchen में मैं भारती भावसार आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Daliya Khichdi की रेसिपी बताऊंगी और ये काफ़ी हेल्दी है। आप ब्रेकफास्ट में इसको खाएंगे तो आपको दिन भर एनर्जी मिलेगी और रात में चाहें तो आप डिनर टाइम में भी इसको बनाकर खा सकते हैं, इंस्टेंट बन जाता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। और ये देखिए फटाफट से बनने वाला है Daliya. इसमें जो है ऊपर से घी डाल दिया है मैंने सर्व करने के बाद। अब मैं बनाती हूँ Daliya. तो मैंने एक जो कुकर लिया, उसमें तेल डाल दिया, तेल में राई जीरा डाला, एक हरी मिर्ची डाली और गाजर डाल दिया। गाजर डालने के बाद मैंने एक टमाटर काट कर डाल दिया। आप चाहें तो कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। और अच्छे से हम इसको पकने देंगे और इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दिए, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी पाउडर डाल दिया है और अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे, अच्छे से हिला देंगे। अभी आँच जो है हमको जो है कम ही रखनी है। अब मैंने ये दाल जो है दो तीन पानी से धोकर इसी कुकर में डाल दी है और डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब मैं इसमें ये एक कटोरी Daliya डालूंगी। Daliya मैंने जो है रोस्ट कर लिया था। पाँच से दस मिनट हम इसको कढ़ाई में चला लेंगे, उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे, क्योंकि कच्चा Daliya डाला नहीं जाता, नहीं तो वो टेस्टी नहीं लगता है। इसलिए Daliya को हमेशा सेक कर ही डालें, हल्का सा सेक लेते हैं। और अब मैं इसमें चार कटोरी जो है पानी डाल दूँगी। तो ये मैंने चार कटोरी पानी डाल दिया है। आपने दाल डाली है इसलिए चार कटोरी पानी लगेगा, और यदि आप दाल नहीं डालते तो साढ़े तीन कटोरी पानी डल जाता है। अब इसमें हम जो है नमक डाल देंगे। मैंने एक से डेढ़ चम्मच नमक डाला है क्योंकि Daliya की क्वांटिटी ज़्यादा है। दो से तीन सीटी ले लेंगे और ये हमारा जो है Daliya बनकर रेडी हो जाएगा। कुकर का ढक्कन खोल दिया, देखिए बराबर से Daliya बन गया है। अब इसको हम हरा धनिया डालकर काट कर डाल देते हैं और ये हमारा इंस्टेंट ब्रेकफास्ट Daliya recipe तैयार। ये हमारा Daliya रेडी हो गया या Daliya Khichdi recipe तैयार हो गई है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये ब्रेकफास्ट रेसिपी है, हर घर में बनता है Daliya. तो Daliya को कुछ नए तरीके से बनाया जाए जिससे हमको पूरा प्रोटीन, फाइबर और विटामिन्स मिले। और इसी के साथ आप इस Daliya को ज़रूर ज़रूर बनाइएगा। Thank you for watching. अगली वीडियो में जल्दी मिलती है, तब तक के लिए नमस्कार।